सुप्रभात बच्चों। बच्चों, आज हम पाठ आठ, फूल और कांटा, इस कविता के प्रश्न उत्तर सी डब्ल्यू कॉपी में लिखेंगे। बच्चों, सबसे पहले हम डेट डालेंगे, डे लिखेंगे, पाठ का नाम लिखेंगे, पाठ आठ, फूल और कांटा। उसके बाद में शब्दार्थ लिखेंगे, उसके बाद में लिखेंगे बताइए वाले प्रश्न उत्तर, जो किताब पेज नंबर 67 पर लिखे हैं। प्रश्न नंबर दूसरा लिखा है, बताइए उसका क वाला है, पौधा किस किस को पालता है? मिला सभी बच्चों को? इसका उत्तर लिखिए, पौधा फूल और कांटा दोनों को पालता है। बच्चों, उत्तर लिखने के बाद में आप एक लाइन छोड़ेंगे, स्केल पेंसिल से लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर एक लाइन छोड़ के अगला उत्तर प्रश्न लिखेंगे। ख नंबर प्रश्न देखिए, उंगलियों में कौन छेद करता है? इसका उत्तर है, कांटा उंगलियों में छेद करता है। फिर एक लाइन छोड़ेंगे, स्केल पेंसिल से लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर एक लाइन छोड़ेंगे, फिर ग नंबर प्रश्न लिखेंगे। इस कविता से क्या सीख मिलती है? इसका उत्तर है, इस कविता से यह सीख मिलती है कि कुल या परिवार की बजाय कर्मों का अच्छा होना ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, फिर एक लाइन छोड़ेंगे, स्केल पेंसिल से लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर एक लाइन छोड़ के घ नंबर प्रश्न लिखेंगे। समझ में आ गया होगा अभी आपको कैसे लिखना है। ठीक है, अगला प्रश्न है, आप फूल बनना चाहोगे या कांटा? कारण सहित बताइए। इसका उत्तर आपको खुद को लिखना है कि आप फूल बनना चाहोगे या कांटा। ठीक है, इसका उत्तर है, मैं फूल बनना चाहूँगा या चाहूँगी, क्योंकि फूल सबको खुशियाँ देता है और सब उससे प्यार करते हैं। आप अपने मन से जो सोचते हैं वहाँ वो इसका उत्तर लिख सकते हैं। ठीक है, मुझे नहीं लगता कि कोई इसका उत्तर लिखेगा कि मैं कांटा बनना चाहूँगा, है ना। लास्ट वाला प्रश्न देखिए, कविता में फूल की कौन सी विशेषता बताई गई है? इसका उत्तर है, फूल तितलियों को सहारा देता है, भौरे की भूख मिटाता है और अपनी सुगंध से सबका मन प्रसन्न कर देता है। ठीक है, अभी नीचे लिखा है, इसी प्रश्नोत्तर के नीचे लिखित वाले प्रश्न, है ना, लिखिए लिखा है हेडिंग में। इसका पहला नंबर देखिए, सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। क नंबर प्रश्न है, कौन वस्त्र फाड़ देता है? तितली, भौरा, फूल या कांटा? इसका सही उत्तर है कांटा। ख नंबर देखिए, फूल भौरे को क्या पिलाता है? पानी, ओस, रस या सभी? इसका उत्तर है रस। उसके बाद में दूसरा वाला प्रश्न ठीक नीचे लिखा है, सही पंक्ति द्वारा रिक्त स्थान भरिए। मतलब कविता की पंक्तियों को पूर्ण करना है। ये कविता की पंक्तियाँ आपको किताब में भी मिल जाएगी, ठीक है। देखिए मैं एक बार रीडिंग लगा देती हूँ। हे जन्म लेते, हे जन्म लेते जगह में एक ही, एक ही पौधा उन्हें है पालता, रात में उन पर चमकता चाँद भी एक सी ही, एक ही सी चांदनी है डालता। ख नंबर देखिए, छेद कर काटा किसी की उंगलियाँ, फाड़ देता है किसी का वरवसन। प्यार में डूबी तितलियों के पर कतर, भौर का, भौर का है बेद देता श्याम तन। ठीक है, उसके बाद में प्रश्न नंबर तीन, किताब पेज नंबर 68 पर सबसे ऊपर लिखा है, कुछ वाक्यों में उत्तर लिखिए। इसका क वाला प्रश्न देखिए, प्रकृति फूल और कांटे के साथ एक सा व्यवहार करती है, स्पष्ट कीजिए। मतलब जो प्रकृति है वो फूल और कांटे में अंतर नहीं करता, एक जैसा व्यवहार करता है। इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर है, फूल और कांटे एक ही स्थान पर पलते हैं, जहाँ उन्हें प्रकृति के सभी सुख समान रूप से मिलते हैं। इस आधार पर कहा जाता है कि प्रकृति फूल और कांटे के साथ एक सा व्यवहार करती है। इसका ख नंबर प्रश्न देखिए बच्चों, फिर एक लाइन छोड़ोगे, स्केल पेंसिल से लाइन ड्रॉ करोगे, ठीक है। अभी ये बार बार मैं नहीं बोलूँगी। ख नंबर प्रश्न देखिए, फूल और कांटे के स्वभाव में क्या अंतर होता है? इसका उत्तर है, फूल और कांटे के स्वभाव में बहुत अंतर होता है। फूल सबको खुशियाँ देता है, परंतु कांटा दुख पहुंचाता है। ग नंबर प्रश्न देखिए, कांटा सबकी आँखों में क्यों खटकता है? इसका उत्तर है, कांटा सबकी आँखों में इसलिए खटकता है क्योंकि जो भी उसके पास आता है उसे दुख ही मिलता है। तितली और भौरों को फूल कांटे में से कौन अच्छा लगता है और क्यों? तितली और भौरों को फूल कांटे में से फूल अच्छा लगता है क्योंकि वह उन्हें सहारा देता है और अपना मीठा रस पिलाता है। आखिरी प्रश्न है, कविता का भाव लिखिए। इसका उत्तर है, कविता का भाव यह है कि मनुष्य की पहचान उसके ऊंचे कुल या परिवार से नहीं बनती, बल्कि उनके कर्मों या गुणों से बनती है। मनुष्य अपने अच्छे कर्मों से ही सम्मान पाता है। समझ में आया बच्चों? ये सभी प्रश्न उत्तर आपको सी डब्ल्यू कॉपी में लिखना है, डेट डे के साथ में, ठीक है। उसके बाद में मुझे पता है कि पाठ सात का भी अभ्यास कार्य बचा है, पाठ सात का भी अभ्यास कार्य बचा है, व्याकरण संबोध जिसे किताब में लिखा है, और पाठ आठ का भी बचा है जो हम अभी कर रहे हैं। इन दोनों का अभ्यास कार्य मैं साथ में एक साथ वीडियो बनाकर भेज दूंगी। आपको केवल इतना कॉपी में लिखना है और इतना ही लर्न करना है। परसों जब जूम क्लास होगी तब मैं सबसे पूछूंगी और मैं लिखवा भी सकती हूँ, इसलिए एच डब्ल्यू कॉपी में लिख लिख कर याद करेंगे सभी बच्चे, ठीक है। मैं जब भी आपकी एच डब्ल्यू कॉपी देखूँ तो मुझे ये पता पड़ना चाहिए कि आपने लिख लिख कर याद किया है। किसी भी रफ कॉपी में भी नहीं लिखेंगे आप, एच डब्ल्यू कॉपी में ही लिख कर याद करेंगे, ठीक है। आज के वीडियो में इतना ही, बाय।